दोस्तों, हमारे किसी एक सब्सक्राइबर ने पूछा है कि मैं ms word में टेबल बनाता हूँ, लेकिन मुझे अनमर्ज और मर्ज नहीं करना आता ms word की टेबल के अंदर। एक्सेल में मुझे आता है क्योंकि एक्सेल में मुझे फंक्शन मिल जाता है, लेकिन वर्ड में मैं नहीं कर पाता। तो अगर आपका भी इस तरह का प्रश्न है और आप भी मर्ज अनमर्ज नहीं कर पा रहे ms word के अंदर, तो जानने के लिए इस वीडियो को कंटिन्यू शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं basiccomputerhindi. दोस्तों, ms word के अंदर मर्ज Unmerge करने के लिए आपको सबसे पहले टेबल तो आपको बनानी ही होगी, ठीक है। तो, तो दोस्तों, आप जैसे ही वर्ड के अंदर टेबल बनाएंगे तो यहाँ पर दो फंक्शन ऑटोमेटिकली एक्टिव हो जाते हैं, डिज़ाइन, दूसरा लेआउट। दोस्तों, यहाँ पर डिज़ाइन के अंदर तो आपको टेबल से रिलेटेड डिज़ाइन के फंक्शन फीचर मिलेंगे, है ना। एंड यहाँ पर सेकंड मिलेगा लेआउट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। लेआउट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मर्ज का ऑप्शन मिल जाएगा, लेकिन ये इनेबल नहीं है। क्यों इनेबल नहीं है? क्योंकि आपने मर्ज करने के लिए सेल को सिलेक्ट नहीं किया, ठीक। तो मैं यहाँ पर मर्ज कैसे करता हूँ, देखिए यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ टेबल। अब दोस्तों मुझे यहाँ पर मर्ज करना है, है ना, मुझे यहाँ पर टेबल को मर्ज करना है और यहाँ तक ले जाना है, ठीक है। एक ही कॉलम बनाना है यहाँ पर। सिंपल सा मैं सभी को सिलेक्ट कर लेता हूँ इतने तक। एंड यहाँ पर देखिए मर्ज ऑटोमेटिकली ऑप्शन एक्टिवेट हो गया। एंड यहाँ पर मैं मर्ज सेल पर क्लिक करता हूँ, जैसे क्लिक करूँगा देखिए मर्ज हो गया। एंड यहाँ पर मैं कर देता हूँ सेंटर, तो यहाँ पर ये सेंटर हो गया, देखिए मर्ज हो गया। दोस्तों यहाँ पर आपने मर्ज करना तो सीख लिया, अब Unmerge कैसे करेंगे? दोस्तों सिंपल सा मैं इस पर क्लिक करता हूँ, लेआउट पर जाता हूँ, तो यहाँ पर अनमर्ज का फंक्शन नहीं है, आपको कहीं दिखाई नहीं दे रहा, मुझे भी दिखाई नहीं दे रहा। तो फिर हम ms word की टेबल के अंदर मर्ज हुई सेल को Unmerge कैसे करेंगे? उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, आपको उपयोग करना है स्प्लिट सेल्स, है ना। तो स्प्लिट सेल्स को आपको कैसे यूज़ करना है मैं आपको बता दूं। यहाँ पर कॉलम कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ओके। एंड आपको कर्सर रखना है इस पर, एंड यहाँ पर स्प्लिट सेल पर क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पर आपको नंबर ऑफ कॉलम्स कितने थे अपने, सात, सेवन टाइप करते हैं। यहाँ पर नंबर ऑफ रो एक ही एक ही थी, तो हम यहाँ पर कुछ नहीं करेंगे। ओके पे क्लिक करते हैं। ओके पे क्लिक करते ही आपकी सेल यहाँ पर अनमर्ज हो जाएगी, है ना। तो हमने जिस तरह मर्ज किया था, हमने यहाँ पर उस सेल को Unmerge कर दिया है। तो इस तरह से ms word के अंदर मर्ज Unmerge करते हैं। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल लगा। दोस्तों इसी तरह की और हेल्पफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। Okay friend, thanks and bye bye.